Crypto products and NFTs are unregulated and can be highly risky. There may be no regulatory recourse for any loss for such transactions. This video is only for educational and information purpose. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे ETHEREUM के प्राइस के बारे में। तो यहाँ पर ETHEREUM का लॉन्ग टर्म का चार्ट मैंने लिया हुआ है और लॉन्ग टर्म पर आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, कुछ ऐसी चीज़ दिखाने की कोशिश करूंगा जो आपका समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर ETHEREUM के चार्ट को हम देखते हैं तो मंथली चार्ट को मैंने लिया हुआ है। यहाँ पर ये आरएसआई है, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर ये नीचे प्राइस चार्ट है जो कि ETHEREUM का 2015 से यानी कि 1 अगस्त 2015 से यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पर प्रोवाइड किया गया है। तो यहाँ पर हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि कुछ ऐसा आरएसआई पर कुछ ऐसे इंडिकेशन हमें मिलते हैं जहाँ पर हमें समझ में आता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकती है। तो वो क्या इंडिकेशन है, जैसे कि यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में अगर हम देखते हैं तो इस तरह से अगर हम देखेंगे तो एक अप ट्रेंड यहाँ पर लगता हमें दिखेगा, ठीक है। मैं यहाँ पर कुछ मैंने यहाँ पर मैंने कुछ लेवल्स वगैरह प्लॉट किए हैं। क्या हैं वो लेवल्स यहाँ पर मैं बताने की कोशिश करूँगा। तो मैं इन सबको डिलीट कर देता हूँ, उसके बाद अब वापस आपके सामने करके दिखाऊंगा, क्योंकि यहाँ पर मेरे और मेरे चैनल का जो उद्देश्य है वो यही है कि आपको ट्रेडिंग सिखाना और समझाना, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम देखते हैं तो ETHEREUM ने करीब एक लो पॉइंट ये बनाया था, एक लो पॉइंट ये था ETHEREUM का, और एक लो पॉइंट ये था, और ETHEREUM का एक लो पॉइंट करीब करीब ये बन रहा है, <clears throat> माफ़ कीजिएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम देखेंगे तो इस लो पॉइंट को, ये तीनों लो पॉइंट को अगर हम मिलाते हैं तो कुछ इस तरह का नज़ारा हमें देखने को मिलेगा। अगर यहाँ से हम एक ट्रेंड लाइन को ले लेते हैं और बहुत ही ध्यान से देखना है यहाँ पर वीडियो को, तो यहाँ से मैंने इस लो पॉइंट से एक ट्रेंड लाइन को लिया और कुछ इस तरह से इसको प्लॉट करने की कोशिश की। अब यहाँ पर मैं जो समझाने जा रहा हूँ उसको ध्यान समझना, ठीक है। यहाँ पर मैंने ये ट्रेंड लाइन को लगा दिया, तो यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर हमें लॉन्ग टर्म पर ETHEREUM का प्राइस बुलिश ट्रेंड में दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगर हमने देखा था तो इस ट्रेंड लाइन से यहाँ से बाउंस बैक मिला था, फिर वापस प्राइस रिट्रेसमेंट हुआ, यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन पर टच किया, बाउंस बैक मिला, वापस देखो यही ट्रेंड लाइन पर आकर टेस्ट करने लगा है। यहाँ पर दोस्तों मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि यहीं से ETHEREUM को राइज मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर ये हो सकता है कि यहाँ से राइज मिल सकता है, क्योंकि प्राइस चार्ट को देखते हुए और आरएसआई को देखते हुए यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी बन रही हैं जो यहाँ पर प्राइस को ऊपर भी ले जा सकती हैं। लेकिन मार्केट है दोस्तों, मार्केट का कोई भरोसा नहीं होता, कोई बैड न्यूज़ आ गई या रिसेशन से रिलेटेड कोई नई खबर आ गई तो मार्केट गिर भी सकती है। लेकिन करीब करीब यहाँ पर हम अगर देखेंगे तो हम एक <clears throat> एक ट्रेंड लाइन को अगर हम और प्लॉट करने की कोशिश करते हैं तो जैसे कि यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन को हम इस जैसे कि इसके नीचे से इस तरह से प्लॉट करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर मेरे भाई हो जाएगा कि एक जोन क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। अब ये हम हटा देते हैं इसको इस तरह से, ये देखो यहाँ पर देखो थोड़ा सा टाइम देना इस वीडियो में तो बहुत कुछ अच्छे समझ में आएगा। अब देखो ये एक जोन बन गई ना कि बाउंस बैक हो रहा है प्राइस से, जब भी स्टैंड लाइन पर आ रहा है बाउंस बैक हो रहा है, जब भी स्टैंड लाइन पर आ रहा है बाउंस बैक हो रहा है। अभी यहाँ पर आकर मार्केट ने इसको हिट किया है। हिट करने के बाद यहाँ से थोड़ा सा कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन होगा। दो, दो, मतलब पहले क्वार्टर तक, दूसरे क्वार्टर तक 2023 के, और उसके बाद मार्केट राइज करने की कोशिश करेगी, क्योंकि 2024 में बीटीसी की हॉविंग भी होनी और हॉविंग के बाद एक दो महीने बाद मार्केट ऊपर चलना स्टार्ट कर देती है अच्छे से। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे, अब यहाँ पर ये तो हमने प्राइस चार्ट के ऊपर यहाँ पर ये एक जोन बना ली, यानी कि एक डिमांड जोन है जो कि एक ट्रेंड लाइन की शक्ल में है, और दो लाइन ट्रेंड लाइन को लेकर मैंने यहाँ पर एक डिमांड जोन बना ली। अब देखो ये ट्रेंड तो अभी बुलिश है, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है कुछ इस तरह से तो लॉन्ग टर्म में ये बोला जा सकता है कि ETHEREUM का यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इस तरह से ब्रेक करती है, रिटेस्ट करती है और इसको तोड़ती है लो को, तो यहाँ पर ये भी बोला जा सकता है कि ETHEREUM का प्राइस बियर ट्रेंड में जा रहा है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर लॉन्ग टर्म चार्ट है, मंथली चार्ट है, और ये एक एक कैंडल एक एक मंथ की है, तो इस तरह से यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन के ऊपर आकर हिट हुआ है। तो यहाँ पर ये अपडेट देना ज़रूरी थी, क्योंकि होता ये है कि आपको अपडेट तो वही मिलती है जिस पे थंबनेल पर लिखे होते हैं करोड़पति कैसे बनना है। करोड़पति ऐसे नहीं बनना जाता मेरे भाई, करोड़पति छोड़ दो। आप ये सोच कर आओ कि मैं मार्केट में पैसा कमाने आया हूँ, थोड़ा कम जो भी कमाना है वो मैं यहाँ पर कमा कर जाऊँगा। अब देखो यहाँ पर जिस तरीके से आपने बुलिश डाइवर्जन का नाम सुना होगा, उसी तरीके से हिडन बियरिश डाइवर्जन होते हैं और बड़े टाइम फ्रेम पर अगर बनते हैं तो वो हमें इंडिकेट करते हैं कि मार्केट ऊपर जाएगी। अब देखो यहाँ पर मैं जो दिखाने जा रहा हूँ उसको ध्यान बहुत गौर से देखना। अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे दोस्तों तो ये एक लो पॉइंट हो गया, ठीक है, जहाँ से मैं आरएसआई मिल रही है। दूसरा लो पॉइंट हो गया ये, आ गई बात समझ में, एक लो पॉइंट ये और दूसरा लो पॉइंट ये। अब यहाँ पर आरएसआई को अगर हम देखेंगे तो एक लो पॉइंट यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा और दूसरा लो पॉइंट कमोबेश हमें ये पॉइंट समझ सकते हैं, ठीक है। लेकिन ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग यहाँ पर देखो, पहले तो यहाँ से हमने दो, एक लो ये हो गया और एक लो ये हो गया, लेकिन ये लो ज़्यादा है। कैसे है, यहाँ पर मैं एक लाइन को लेता हूँ और उसके बाद यहाँ से मैग्नेट ऑन करता हूँ, इस तरह से इसको प्लॉट कर देता हूँ। अब यहाँ पर अगर आप गौर से देखोगे, इसको मैं हटाता हूँ, देखो ये लो पॉइंट ऊपर दिख रहा है, तो ये लो पॉइंट यहाँ मानते हैं। अब देखो ये लो पॉइंट को और इस लो पॉइंट को मिलाते हैं, ठीक है, यहाँ से हमने इसको इस तरह से मिलाया। आरएसआई जो लो बना रही है पिछले के लो से ये लो ज़्यादा बना रही है, वहीं पर प्राइस जो है वो ऊपर के साइड जा रहा है। यहाँ पर मैं वर्टिकल लाइन भी लगा देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो यहाँ पर मैंने एक वर्टिकल लाइन लगाई, एक वर्टिकल लाइन यहाँ पर लगाई, ठीक है। इस वर्टिकल लाइन को थोड़ा सा बोल्ड कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से नज़र आए। ये देखो, यहाँ पर इसको ये बोल्ड कर दिया। इस एरिया में देखो ये ये लो पॉइंट था, ये लो पॉइंट इससे थोड़ा सा ज़्यादा था, लेकिन यहाँ पर ट्रेंड लाइन हिट हो रही थी, ठीक है। तो ये यहाँ से हमें इंडिकेशन मिला कि मार्केट ऊपर जा सकती है। देखो मार्केट थोड़ा सा ऊपर गई, फिर नीचे आई, फिर इस, इस एरिया में कंसोलिडेट हुई, इस एरिया में मार्केट कंसोलिडेट हुई और जैसे ही इस एरिया से बाहर निकली अच्छा खासा राइज देखने को मिला, ठीक है। आ गई बस समझ में। तो ये क्या हुआ, ये मेरे भाई हुआ हिडन बुलिश डाइवर्जन, ठीक है। हिडन, देखो यहाँ पर एक बहुत ही आपको एजुकेशनल चीज़ आपको बता रहा हूँ कि हिडन बुलिश डाइवर्जन कैसे होते हैं। मंथली चार्ट पर ये हिडन डाइवर्जन बुलिश डाइवर्जन हुआ, ठीक है। हिडन बुलिश डाइवर्जन वही होते हैं, हिडन का मतलब होता है कोई चीज़ छुपी हुई। अब ये चीज़ छुपी है, नहीं दिखाई पड़ रही है। अब देखो दूसरी बार में क्या हुआ, अगर यहाँ पर देखो ये पॉइंट को, ये लो था, मतलब यहाँ पर ये लो ज़्यादा था 80 डॉलर का, और उसके बाद जो लो बना यहाँ पर कम से कम यहाँ पर देखेंगे तो हम 880 डॉलर का एक लो बना था, ठीक है। यहाँ से हम एक लाइन को लेते हैं और इस तरह से मार्क करते हैं, तो 880 डॉलर का ये लो बना, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर गौर से देखना, यहाँ पर देखो ये पॉइंट ज़्यादा दिखेगा और ये पॉइंट कम दिखेगा थोड़ा सा, दिख रहा है ना। अगर हम देखो इस तरह से इसको थोड़ा शेयरिंग करके देखोगे तो अच्छे समझ में आएगा। यहाँ पर मैंने एक ट्रेंड लाइन को लिया और इसको यहाँ पर प्लॉट कर दिया इस तरह से, तो ये क्या दिख रहा है, यहाँ पर लो कम है, यहाँ पर लो थोड़ा सा ज़्यादा है और मार्केट ट्रेंड लाइन के ऊपर रन कर रही है। और कमोबेश अगर देखोगे मंथली चार्ट पर आरएसआई को ETHEREUM की, तो यहीं से आरएसआई को पुल बैक मिला, यानी कि एक अप ट्रेंड यहाँ पर शो कर रहा है, क्योंकि 40 पर आकर 40 के अगल बगल आकर आसपास आकर सपोर्ट ले तो मार्केट ऊपर जा सकती है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि ये चीज़ आपको समझ में आई। अब देखो इस तरह का कंसोलिडेशन हो सकता है, आ गई बात समझ में, इस तरह का। और देखो यहाँ पर करीब करीब वही हो भी रहा है, अगर हम इसको देखेंगे तो करीब करीब वही चीज़ यहाँ पर बन भी रही है। तो थोड़ा सा वेट कर सकते हो और बस इसके ब्रेकआउट पे, जैसे यहाँ पर ये ब्रेकआउट ऊपर की साइड मिला था तो हमें अप ट्रेंड देखने को मिला था। अब ये कंडीशन जब बनती है बनती है तो ये नीचे के साइड भी ब्रेक कर सकती थी, लेकिन इसने किया ऊपर के साइड ब्रेक तो ETHEREUM ऊपर चला गया। अब इस तरीके की कंडीशन बनेगी। अगर हम यहाँ से देखेंगे तो 2018 में कंडीशन बनी थी और 2020 में इसका ब्रेकआउट आया था। तो यहाँ पर भी अगर हम देखेंगे तो 2022 से कंडीशन बनना शुरू हुई है, हो सकता है 2023 पूरा इसी कंडीशन में जाए ऊपर नीचे, ठीक है। तो ये करीब 1800-1900 का ऊपर का लेवल होगा, नीचे का लेवल ये 880 आप देख सकते हो, इसके बीच में मार्केट कंसोलिडेट कर सकती है और उसके बाद जब इसको तोड़ेगी तो ही ऊपर मार्केट जाएगी, अदरवाइज ये देखो ये जो ये कंडीशन बनी है जैसे यहाँ पर बनी थी तो यहाँ से ब्रेक करके नीचे भी आ सकती है, दोनों ही पॉसिबिलिटी होती है। अब जैसे यहाँ पर इसने ऊपर के साइड ब्रेक किया था तो ETHEREUM का प्राइस ऊपर चला गया था।
तो हम उम्मीद यही करेंगे कि काफ़ी गिर चुका है और यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर नीचे करने के बाद मार्केट को ऊपर ले आ सकता है। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको समझना आपका ज़रूरी था, तो यहाँ पर मैंने आपको बिल्कुल क्लियर कट समझाने की कोशिश की है। एक चीज़ मंथली चार्ट पर हम और भी देखते हैं तो वॉल्यूम को देखेंगे तो इस तरह से ऊपर की तरफ राइज कर रहा है और प्राइस नीचे के साइड गिर रहा है। तो ये बिल्कुल एक ऐसी स्थिति होती है कि मतलब प्राइस गिर रहा है और वॉल्यूम ऊपर जा रहा है, तो ये बिल्कुल सही कंडीशन है, मतलब यहाँ पर कुछ फेक नहीं हो रहा है, प्राइस बिल्कुल सही तरीके से गिर रहा है, मतलब प्राइस गिर रहा है और बेयरिश वॉल्यूम ऊपर जा रहा है। ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे तो प्राइस वॉल्यूम ऊपर जा रहा था, तो यहाँ से आप देखोगे तो प्राइस भी ऊपर जा रहा था। तो ये कंडीशन होती है। जब इसके विपरीत कंडीशन बनने लगती है तो ये होता है कि मार्केट में कुछ हो रहा है। अभी कुछ अगर हम देखेंगे तो दो तीन महीने से यहाँ पर वॉल्यूम थोड़ा सा डाउन आ रहा है, मार्केट यहाँ पर साइडवेज है, इस तरह का मूवमेंट कर सकती है जो मैंने इस वीडियो में आपको दिखाने की कोशिश की है। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे कि ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा आप लोगों के लिए। हेल्पफुल रहा हो तो लाइक ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना इस वीडियो को। नेक्स्ट अपडेट मिलने की कोशिश करते हैं, जब तक ले मुझको याद दीजिए। जय हिंद, जय भारत।